बात करने के लिए लोग इन करें www.astrotak.com मित्रो नमस्कार सबसे पहले आप सभी दर्शकों को दिपाविली पर्वक की हार्दिक शुब कामना है मैं हूँ आपका मित्र कमल लंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभी नंदन करता हूँ एस्टो तक की खास प्रस्तूती कमल लंदलाल की भविश्वाणी आपका राशिफल इस राशिफल में बात करेंगे मेश से लेकर मीन राशिफल की साथे साथ आपको बताएंगे राशिय नुसार को सरल उपाय राशिय नुसारी आपका शुभंक और शुबरंग भी पंचांग बताएंगे और राश्य फिल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा विशेश उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकियों में दूर कर देगा तो चलिए राश्य फिल को शुरुबात करते हैं पंचांग के साथ में दिन है मंगलवार का तारीक है 25 अक्तूबर 2022 कारते कृष्ण मावस्या पर चंदरमातुला राश्य फिल चित्रा नक्षत्र में रहेंगे दिन का शुभंक रहेगा पांच शुभंक रहेगा हरा शुबदिशा रहेगी दक्षन राहु काल रहेगा शाम को तीन बज़े से लेकर साड़े छए बज़े तक दिन का सबसे शुभं महरत रहेगा शाम को 6 बच कर 59 मिनट से लेकर रात को 8 बच कर 45 मिनट तक विशेश क्या है कारते का मावस्या है और इस दिन सूरे ग्रहन रहेगा और हमारा जो विशेश उपाय है वो सूरे ग्रहन से ही सम्मंदित है आपको ब इस्तता रहेगी जल्दवाजी से हानी की संभावना है विवाद से बच्छें पारवार इकलेश के योग हैं उपाई ये करें कि मस्तक पर संदूर से तलक करें शुभंक रहेगा पांच शुभंक रहेगा हरा दूसरी रैशी वरिश यानि के टॉरस की बात करेंगे काम काज मे रहेगे पिता के साथ में किसी विशा पर चर्चा होगी फसावा धन मिलेगा रुके वे काम पूरे होंगे बरतन के व्यापारियों को धनलाब होगा उपाई ये करें कि पीपल के नीचत चमेली का दिपक करें शुभंक दू रहेगा शुभंक रहेगा सफेद तीसरी रैशी जमनाई की बात करेंगे गलतियों को नजर अंदाज ना करें बिजनिस में नई योजना बनाएंगे काम करने के तरीके में सुधार लाने की कोशिश करेंगे जीवन साथी से व्यवार बहतर रखें उपाईये करें कि कागस पर सिंदूर से श्रीम लिखकर बटवे में रखे शुभंक एक रहेगा शुभंक रहेगा शुभंक रहेगा लाल चौथी राशिक करक यानिके कैंसर की बात करेंगे आर्थिक खर्चों से परिशान रहेंगे सावधान रहेंगे शत्रु सक्रे रहेंगे चिंता और तनाव से परिशानी रहेगी ठाकान महसूस करेंगे धर्म कि वह जादा रुजहान रहेगा उपाईय करें कि गरीब बच्चों में नारदान करें शुबंग सात रहेगा शुबरंग रहेगा सिलेटी पांचवी रैशित सिंग यानि के लियो की बात करेंगे काम में जल्दबाजी से आर्थे खानी की संभावना है कारेस्तल पर रहेगा शुबरंग रहेगा गुलावी छटी रैशिक कन्य आयनि की वर्गों की बात करेंगे व्यवार से लोग प्रभावित होंगे पारेबार एक विवाद के योग हैं यात्रा सफल रहेगी प्रेम जीवन अनुकूल रहेगा बाधायन दूर होंगी कीमती वस्तों संभा कर रखें उपाय यए करें की घी में शहर्द मिलाकर दीपा करें शुबहं के क रहेगा शुब 144 रहेगा लाल साथ-वी रैशिव तुला एने की लिपरा की बात करेंगे कार्यक कुशल्ता में और अमसीमसा परषान रहेंगे, संपती में काम कारे की से लाब होगा, धनलाब के योग हैं, संतान के नौकरी लगने के भी योग हैं, उपाई ये करें कि गेंदा के फूल तिजोरी में रखें, शुभंक दो रहेगा, शुभंक रहेगा, सफेद, आठवी रैशिव व्रिश्चे कहने कि स्कौर्प रहेगा, शुभंक रहेगा, हराब, नवीर आशिव धनू, यानिकी से लेश्चेटेरियस की बात करेंगे, निवेश से लाब होगा, भाषव पर काबू रखें, बने-बनाए काम बिगणने के योग हैं, कारे अधिक्ता से नीजी जीवन प्रभावित होगा, परिवार के स स्थाओं मिलेंगे, मान सम्मान में व्रद्धी होगी, प्रेमी खरिदारी करने बजार जाएंगे, उपाईए करेंगे, पूजागर में अनार चड़ाएं, शुभंक चार रहेगा, शुभंक रहेगा, नीला, ग्यारवी रैशिक कुम्भ यानिकी अक्वारियस की बात करेंगे, परिज़रों सो समाचार मिलेगा, शतुर परास्त होंगे, कोई खास आपके विरुद्ध शड़ेंतर रचेगा, बात विवाद से बचें, कम खर्चे में बहुत बढ़िया खरिदारी करेंगे, उपाईए करेंगे, जो के दाने पर्स में रखें, शुभंक चार र रहेगा, शुभंक रहेगा, काला, तो दोस्तों, समय है, आज के विशेश उपाय का वो विशेश उपाय जो सहतने सुधार लाएगा, तिके सूर ग्रहन का दिन है, ऐसे में एक जरूर काम करें, कि ग्रहन काल के दौरान सतनाजा सिरसेवार कर पक्षियों के लिए रखें, और पूरे प्रियोग में सूर्य के विशेश मंतर का जाब करें, ओम रिशम मतेब नमा, आश्वस्त करता हूँ, आपको सहत में निश्चित सुधार आएगा, आज के लिए बस इतना ही, कल आप से फिर मुलाकात होगी, एक बार फिर से आप सभी दर्शकों को दिपावली मह होत सब की, हार्दुक्ष अपकामन, नमस्कार, नमस्ष्वाई.